अस्लाम अलेकूम मेरा नाम है आसिफ शाह आप देख रहे हैं टेक्निकल आसिफ शाह यूट्यूब चैनल आज आप लोगों कोई बॉक्स नजर आ रहा है लिनोवो का ये बॉक्स है और ये एरबर्ड्स हैं बहुत आला कॉलिटी के ये airbirds हैं जिसका model है HT38 यानि HT38 इसका model है और बहुत आला कॉलिटी जिसके आज हम unboxing करेंगे और आप लोगों को इसके बारे में बताएंगे कि ये airbirds buy करना चाहिए या नहीं हमने अली एक्सपरेक्स से ये airbirds को buy किया है और आप लोग भी अगर इसको online या offline buy करना चाहें तो buy कर सकते हैं इसके box को open करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप लोग new आएं हमारे channel पर जल्दी से subscribe करें like करें और share करें साथ ही bell icon को press करना मत बूलें इस box को open करते हैं ये black color का हमने order किया था इसमें दो color के ये variant थे एक white color में था और एक black color में हमें जो पसंद था black color था तो हमने black color ही order किया था ये box आप लोगों को नजर आ रहा है इस वक्त आप लोग देख सकते हैं type c के अंदर ये air birds दिया गया है यहां देखें आप लोगों को नजर आ रहा है type c की port और यहां देखें लिनोवो की branding हुई भी है और light weight है यह यानि इसका weight नहीं है scoping करते हैं तो यहां पर इसकी green light on हो जाती है तो यह off हो जाती है side में यहां पर एक button दिया गया इसका और यह इसके air दिये गए है right और left यह भी निकाल कर मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ करीब से दिखा देता हूँ बहुत आला quality के earbuds बनाए गए हैं light weight है और sound quality भी हमने यह unboxing से पहले check की थी इसकी sound quality भी इसकी काफी अच्छी है यह आ गया left या गया right यहां आप लोग देख सकते हैं आप लोगों को नजर आ रहा होगा इस तरह से आप देखें यह Lenovo की branding आप लोगों को नजर आ दी इसको off कर देते हैं तो अब यह charging start हो गई है करीब से आप लोगों को दिखा देते हैं इस तरह से और light weight है बिल्कुल light weight है यह sound quality इसकी बहुत आला quality की sound quality है इसकी और price भी कोई इसकी ज्यादा नहीं है price भी आगे चलके मैं आप लोगों को वीडियो में बता दूँगा और unique design बनाया गया है यह Lenovo की जानिब से जिसका model मैंने आपको पहले बताया HT 38 यानि HT 38 इसका model है light weight है auto pairing होती है इसकी और auto अगर जैसे ही आप इसको air से निकाल देते हैं तो यह off हो जाता है तो sound के हवाले से weight के हवाले से battery के हवाले से battery backup भी इसका बड़ा इच्छा है type C की port के साथ यह दिया गया है अब दिखा देते हैं आप लोगों को इसकी charging cable यह दिखेंगे इसकी charging cable आप लोगों को नजर आ रही होगी इसकी short cable जो air birds में आती है इसके साथ भी short cable दी गई है मैं आप लोगों को इस तरह से दिखा देता हूं यह देखें आप लोग type C की यह cable इसके साथ दी गई है short cable को इतनी लॉंग नहीं होती और इसे फिलाल लग देते हैं बागी box में check करते हैं कि box में क्या mention किया गया इनकी जानिब से और देकें true wireless Bluetooth earbuds अगर आप देखेंगे तो इसी के model को और इसकी बैटरी बैकप और मेंच को मेंचन किया गया है और यानि यानि six to eight hour इसका बैटरी बैकप है sound quality भी अच्छी है मैंने आप लोगों को जैसे पहले बताया और इसकी अब पात करते है प्राइस की तो प्राइस जो इनकी हमें अली एक्सप्रेक्स पर मिली थी वो टू थाउजन रूपीस की इसकी प्राइस थी जब हमने यह और किया था दो कलर थे जैसा मैंने आपको पहले बताया एक वाइट कलर और एक ब्लैक कलर अगर आप लोग वाइट बाय करना चाहें और यहां आप देखेंगे दोबारा इसको प्रेस किया उसके बाद यह देखेंगे दोबारा यह लाइट ग्रीन कलर की मैंशन हो गई है और बिलकुल लाइट वेट के अंदर यह एरबड्स बनाएं यहां से भी आप देख सकते हैं इस रफ से भी देख सकते हैं हर एंगिल स और अच्छी कॉलिटी के यह AirBuds है लिनोवो वैसे यह एक ब्रैंड है अच्छी प्रोड़क्ट बनाता है तो हमने इसको आप लोगों को दिखा दिया के इसकी कम्प्लेट रिव्यू अन्बॉक्सिंग आप लोगों को इस वीडियो के अंदर दे दी अगर आप लोग को इस त आज की वीडियो अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आईए तो हमारी चैनल को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें हम आमेशा आप लोगों के लिए इस तरह की वीडियो लेकर हाजिर होते हैं फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ जब तक के लिए अला हाफिज